So hello guys, welcome back to my YouTube channel Set Time Bound Goal and this is Sandeep भैया। और गाइस आज की वीडियो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जो JOSAA की चॉइस फिलिंग कर रहे हैं, चॉइस प्रेफरेंस ऑर्डर बना रहे हैं, बट कंफ्यूज हो रहे हैं कि अपने को क्या करना चाहिए। ठीक है, मैं इस बात का बेट लगाता हूं कि अगर तुम इन सारी चीजों को ध्यान नहीं रख रहे हो तो तुम अपना नुकसान कर रहे हो। ये बात सही है। JOSAA काउंसलिंग का मतलब ये नहीं है कि JOSAA में जितने कॉलेज हैं हर एक कॉलेज बढ़िया है, ना तो हर एक जीएफटीआई बढ़िया है, ना ही हर एक ट्रिपल आईटी बढ़िया है और ना ही हर एक एनआईटी बढ़िया है। इसके अल्टरनेटिव्स तुम्हारे लिए अवेलेबल है, ये बात समझ के रख लो। मतलब बढ़िया का मैं तुम्हारे रिस्पेक्ट में बात कर रहा हूं कि अगर तुम्हें कोई ये फलाना या ढिमकाना आईटी मिल रही है तो उससे बेटर कहीं और क्या तुम्हें उस रैंक पे मिल सकता है। अपने को क्या चाहिए, अपने को ये जरूरी थोड़ी ना है कि JOSAA काउंसलिंग से ही जाना है। अपने को अगर उससे बेटर कॉलेज, उससे बेटर प्लेसमेंट वाला कॉलेज किसी और काउंसलिंग के थ्रू अगर मिल जाए तो लेने में कोई नुकसान थोड़े ना है, कोई हर्ज थोड़े ना है। हमने कसम थोड़ी ना खा रखा है कि हम JOSAA काउंसलिंग से ही लेंगे। बात समझ में आ रहा है? तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इस वीडियो को नहीं देख रहे हो तो डेफिनेटली आप कहीं ना कहीं अपना लॉस करने वाले हो, बिकॉज ऐसे टॉपिक्स पे बड़ा कम ही लोग बात करते हैं। बट मैं इस टॉपिक पे बात करने आया हूं बिकॉज मैं बहुत दिनों से सोच रहा था कि इस पे मैं वीडियो बनाऊं। ये बात तुम लिख के ले लो कि हर एक जीएफटीआई अच्छी नहीं है, वहां जाने से, वहां जाने के बजाय तुम्हें कुछ ना कुछ अल्टरनेटिव्स देखना चाहिए और मैं कुछ ना कुछ अल्टरनेटिव्स लेके आया हूं, तुम्हें यहां पे डिटेल में बताने वाला हूं। इस वीडियो को देखने के बाद आपकी बुद्धि खुलने वाली है। यकीन नहीं मानोगे, हर साल बहुत लोग चॉइस फिलिंग में गड़बड़ी करते हैं, चॉइस प्रेफरेंस में गड़बड़ी करते हैं। इसके बहुत सारे रीजन है। पहला रीजन है ये है कि इनकी रिसर्च प्रॉपर नहीं है, बढ़िया ढंग से रिसर्च नहीं करते हैं कि हमें कौन से कॉलेज में लेना चाहिए और कौन से में नहीं लेना चाहिए। मतलब इनके पास लिमिटेड इंफॉर्मेशन है, बड़ा कम इंफॉर्मेशन है, लैक ऑफ इंफॉर्मेशन। दूसरा, कई लोग तो इतने महान लोग होते हैं जिन्होंने रूल बुक पढ़ा ही नहीं होता है और ना ही इन्हें रूल्स के आइडिया होते हैं कि JOSAA और सीसैब के रूल्स क्या हैं। दूसरे इस टाइप के लोग हैं। और तीसरे वो लोग जो पता नहीं कौन से यूट्यूब चैनल का वीडियो देख लेते हैं जहां पे वो लोग भी गलत सलत इंफॉर्मेशन देके चले जाते हैं। ये तीसरा भी एक रीजन है, क्योंकि लोग जो है ना मतलब खुद पे कम डिपेंडेंट होते हैं, दूसरे पे ज्यादा डिपेंडेंट होते हैं। तो भैया आप जिस पे डिपेंडेंट हो देख लो कि वो सही इंफॉर्मेशन देता भी है या नहीं देता है। ठीक है, सिर्फ ब्रांड के पीछे ना जाओ, काम देखा करो। और चौथा चीज ये है कि ये लोग अंट संठ वेबसाइट पे विजिट करते रहते हैं, जहां पे कहीं कुछ दिखाएगा कहीं कुछ दिखाएगा, कोई पैसा लेके किसी बवंडर से कॉलेज को बढ़िया ऊपर दिखा देगा कि बहुत बढ़िया कॉलेज है। समझ रहे हो इस बात को? आधे लोग तो इसी चक्कर में पड़े हैं, इन्हें पता ही नहीं है कि हमें चीजों को ऑफिशियल वेबसाइट से देखना चाहिए या किसी फर्जी ऐप या फिर किसी फर्जी वेबसाइट से देखना चाहिए। भाई मैं तुमसे यही बार बार कहता हूं कि चीजों को तुम ऑफिशियली देखो ताकि तुम्हें पता चलता रहे और खुद के बुद्धि को भी लगाओ। बहुत सारी वेबसाइट्स हैं यार, इंटरनेट पे बहुत सारी अंट-संट चीजें पड़ी हैं जो बिल्कुल भी रिलायबल नहीं है, जिन पे ट्रस्ट भी नहीं किया जा सकता, कुछ भी वो लोग डाल देते हैं। ठीक है, कुछ लोग पैसे लेके डालते हैं और कुछ लोग को तो खुद ही पता नहीं होता है क्या डालना चाहिए। तो चलो भाई शुरू करते हैं।
इस साल जो टोटल, पहले मैं जीएफटीआई को लपेट रहा हूं, अगले वीडियो में हम लपेटेंगे एनआईटी में लोअर ब्रांच लेना चाहिए कि स्टेट का टॉप गवर्नमेंट कॉलेज में सीएस लेना चाहिए, और एक वीडियो में लपेटेंगे ट्रिपल आईटीज को, तो चॉइस प्रेफरेंस में जो तुम्हारे डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। अच्छा, चॉइस प्रेफरेंस ऑर्डर भी मैं दूंगा, परेशान मत हो। आज सिक्स बजे सिक्स पीएम पर लाइव अपना, आ, आ, अपनी ला, आ, अपन लाइव आने वाले हैं चॉइस प्रेफरेंस को ही लेके, तो अपने को ये ध्यान में रख के चलना है। छह बजे आपको आ जाना होगा आज लाइव में, ठीक है। अब चलो भाई शुरू करते हैं। तो लगभग जो इस बार जीएफटीआई होने वाले हैं पैंतीस जीएफटीआई होने वाले हैं, जिसमें कुछ ही काम के जीएफटीआई हैं। जो काम के जीएफटीआई हैं ज्यादातर वो एक से लेके छह नंबर के हैं। जैसे पेक चंडीगढ़ काफी बढ़िया जीएफटीआई है, मतलब स्टेट स्टेट को गोली मारो, अगर पेक मिल रहा है तो पेक में जाओ। BIT Mesra, university of Hyderabad, triple IT Raipur, triple IT Bhubaneswar और जेएनयू, ये छह जीएफटीआई है जो बढ़िया है। लेकिन जेएनयू में दिक्कत है ड्यूअल डिग्री है, ड्यूअल डिग्री है मतलब बीटेक प्लस एमटेक। लेकिन अच्छी बात एक और है जेएनयू में, इन्होंने बोल दिया है कि भैया हम चार साल पे भी आपको बीटेक की डिग्री दे सकते हैं, कोई मसला नहीं है, जरूरी नहीं है कि आप पांच साल का करके ही एमटेक का लो, आपकी मर्जी है तो लो, आपकी मर्जी है तो नहीं लो। ये मुझे पता चला वहां के बच्चों से बात करने के बाद कि वहां पे आप चार साल के बाद भी एग्जिट ले सकते हो। तो ये जेएनयू की बात रही। उसके बाद जो है वो जेके इंस्टीट्यूट है, आईआईटी राम है, एसएलआईटी पंजाब है, नाइलेट औरंगाबाद है, गुरु घासीदास है, तेज बहादुर है, और ऐसे ऐसे करके थर्टी फोर है। तो पहली बात मैं शुरू के टॉप फाइव सिक्स और टॉप टेन को अपन कंपेयर करते हैं, क्योंकि इसके बाहर जो है वो तो बेकार ही है, उनसे बढ़िया तुमको इस मतलब अपने स्टेट के टॉप कॉलेजों को लेना चाहिए। ये मैं सीधे सीधे बात बोल रहा हूं, चाहे किसी लोग कई लोग को बुरा लग सकता है, I don't know why, but मैं सीधे सीधे बोल रहा हूं कि उससे बढ़िया ये कि तुम अपने स्टेट के टॉप कॉलेजों को ले लो अगर सीएससी वगैरह मिल रहा है तो। अब तुम्हारे स्टेट में टॉप कॉलेज कौन कौन से हो सकते हैं मैं बता देता हूं। जो लोग यूपी के हैं, यहाँ पे दो कॉलेज हैं टॉप के, एक एचबीटीयू है और एक आईआईटी है। बाकी एक कॉलेज ट्रिपल एमयूटी भी ठीक ठाक है और एक एनआईटी है और एक बीआईटी है। तो यूपी में पांच गवर्नमेंट कॉलेज है। मैं प्राइवेट की बात ही नहीं कर रहा, मैं इस वीडियो में प्राइवेट लेके आऊंगा ही नहीं, ठीक है। अब देखो मैं यहाँ पे जैक दिल्ली चंडीगढ़ की बात कर रहा हूं, दिल्ली की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि दिल्ली के जो कॉलेज है उसको हम कंपेयर करेंगे एनआईटी से, क्योंकि उनका मतलब इनमें से कोई भी कॉलेज डीटीयू एनएसयूटी टाइप के नहीं है जो उनसे बेटर परफॉर्म कर रहे हो। डीटीयू एनएसयूटी ट्रिपल आईटी दिल्ली बहुत सारी एनआईटी से बेटर परफॉर्म कर रही है, तो उनको हम उन, उन, उनको हम भिड़ाएंगे टॉप के ट्रिपल आईटीज और टॉप के एनआईटीज से, तो उनको यहाँ पे रखने का कोई मतलब नहीं है, वो ऑलरेडी बैटल जीत रहे हैं, ठीक है। तो अब बात करते हैं जैक चंडीगढ़ के बारे में। तो that is UIT Chandigarh. UIT Chandigarh इकलौता ही है जो ठीक ठाक कॉलेज है, और उसके बाद है हरियाणा का एचएसटीएस, एचएसटीएस से जो मिलने वाला है that is YMCA Faridabad, JC Bose. और एमपी में जो कॉलेज है वो है SGITS Indore, JEC Jabalpur, IIT Dev और एमआईटीएस ग्वालियर।
जो लोग राजस्थान, रिप राजस्थान के हैं, उनके यहाँ जो ठीक कॉलेज है बहुत अच्छा तो नहीं है बट ठीक है, एमबीएम, और एक दो कॉलेज अलग और से हैं जिनका फॉर्म अपने को भरना चाहिए, that is Firoz Gandhi, Firoz Gandhi petroleum वाला जो अमेठी में है, और जामिया मिलिया इस्लामिया जो दिल्ली में है, ठीक है। तो इनको अपने को कंसीडर करना चाहिए। अब मैं इनके सामने रैंक लिख दिया हूं कि जबकि पंद्रह से सोलह हजार पे पेक चंडीगढ़ बंद हो जाता है, बीआईटी मेसरा सोलह हजार के आसपास बंद हो जाता है, Hyderabad university thirty one thousand, triple IT Raipur, मैं CSE की बात कर रहा हूं, CSE general category, CSE general category, इस मतलब इसके अंदर अगर तुम हो जनरल कैटेगरी से हो तो पूरा फुल संभावना है, इसके बाहर हो एक दो हजार तो भी संभावना है। मैंने बस रेफरेंस के लिए डाल रखा है कि तुम्हें एक पता चले। ट्रिपल आईटी भुवनेश्वर 43 के पे बंद होता है, जेएनयू की CSE लास्ट टाइम में 30 के पे जाके बंद हुई थी, और जेके इंस्टीट्यूट ऑफ इलाहाबाद सत्तर हजार तक बंद हुआ था। ये जनरल का कट ऑफ है, ओबीसी एससी एसटी उनका तो काफी दूर तक जा रहा है, लेकिन वीडियो को शॉर्ट में रखना है और यहाँ पे प्लेस भी कम है तो इसीलिए मैंने डायरेक्ट डायरेक्ट डाल दिया है। पेक चंडीगढ़ और बीआईटी मेसरा नो डाउट महंगे हैं, मैं इस बात से बिल्कुल पीछे नहीं हट रहा। ट्रिपल आईटीज भी महंगे हैं, तो मैं जब तुम्हारे लिए चॉइस प्रेफरेंस बनाऊंगा तो हम फीस को, उनके प्लेसमेंट को, वहां की फैकल्टी को, वहां के फैसिलिटीज को, वहां के कॉलेज लाइफ को, इन सबको ध्यान में रख के ही हम बनाएंगे, तो तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। आज शाम को उस पर बात करेंगे, पहले पर पहले तुम्हें जानो कि इनसे बेटर क्या हो सकता है, क्या इनसे बेटर कहीं और भी ट्राई करना चाहिए। कभी भी जो काउंसलिंग करते टाइम हर एक को, हर एक चीज को, मतलब हर एक चॉइस फिलिंग को, हर एक एनआईटी को, हर एक जीएफटीआई को, हर एक ट्रिपल आईटी को आंख बंद करके नहीं भरना है। ये तुम अपने लिए ही परेशानी खड़ा करोगे। अगर मुझे पता है कि मुझे एचबीटीयू में आईटी मिलने वाला है तो मैं रद्दी सद्दी जीएफटीआई को क्यों भरूंगा, है ना? क्योंकि जैसे ही तुम इसे भरोगे पहले या दूसरे राउंड में तुम्हें मिल जाएगा, मिलने के बाद से तुम्हें पैसा जमा करना पड़ेगा, उसके बाद से फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए जाना पड़ेगा, बाद में रिफंड का झमेला होगा। बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? तो हमें सोच समझ के काम करना है ना, पैसे भी नहीं फंसाने हैं, फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए बार बार भी नहीं जाना है, है ना? आने जाना भी तो एक बड़ा काम ही होता है एक तरीके से, ठीक है। क्योंकि देखो अभी एकेटीयू की डेट नहीं आई है, जब एकेटीयू की डेट आएगी तब तक आधा JOSAA निकल चुका होगा, तो तुम फंसोगे। अगर तुम कायदे के साथ काम नहीं करोगे तो गारंटी है फंसोगे। बार बार तुम्हारे पेरेंट्स को तुम्हारे साथ दौड़ना पड़ सकता है या बार बार पेमेंट करना पड़ सकता है, पता चला यहां भी कर दिया वहां भी कर दिया। तो इससे बढ़िया है पहले सोच समझ के आपको चॉइस फिलिंग करनी है। पहली बात मैं बार बार कहता हूं, जो चॉइस तुम्हें नहीं लेनी है उसे भरो ही मत, खत्म बवाल। क्योंकि जब लेना ही नहीं है तो हम डाल क्यों रहे हैं भाई, किसके लिए डाल रहे हैं, ये बात तुम समझो, ठीक है। तो ये रहा तुम्हारा आ, आ, इसका एचबीटीयू लगभग लगभग जनरल कैटेगरी के लिए लास्ट ईयर अट्ठाईस हजार तक मिला था, आईटी सैंतीस तक मिला था। एक और CSE की बात कर रहा हूं, एआईआईटी की बात नहीं कर रहा। और ट्रिपल एम चौवन हजार तक मिला था, केएनआईटी साठ तक, और बीआईटी भी वही साठ के आसपास तक मिला था। जैक चंडीगढ़ फोर्टी टू के तक आ, मिला था, ये स्पॉट तक जाते जाते का मैं डेटा बता रहा हूं। और वाईएमसीए फरीदाबाद थर्टी थाउजेंड तक मिला था।
S G I T S twenty eight के, जैक जेईसी जबलपुर 62.5 के, आईआईटी देव 44 के और एमआईटीएस ग्वालियर लगभग अस्सी हजार तक देखने को मिला था। और वही चालीस हजार के अंदर ही आपका पैंतीस चालीस हजार के अंदर ही जेएमआई भी बंद हो जाने वाला है। तो ये कॉलेज का लगभग बेसिक सा कट ऑफ है। अब अगर तुम्हारे मन में आ रहा होगा कि भैया अपने को किसको क्या प्रायोरिटी देना चाहिए, तो मैंने इसका अपने हिसाब से प्रायोरिटी ऑर्डर बना रखा है। तुम्हारे हिसाब से हो सकता है अलग हो, लेकिन मेरे हिसाब से अगर मुझे प्रायोरिटी देना होता तो मैं पेक चंडीगढ़ और बीआईटी मेसरा को तो आंख बंद करके ले लेता, मैं स्टेट की तरफ जाता ही नहीं। और मैं ट्रिपल आईटी रायपुर को भी आंख बंद करके ले लेता, इस स्टेट की तरफ नहीं जाता। उसके बाद हैदराबाद यूनिवर्सिटी अगर मिल रहा है तो भी ले लो, आरजी। उसके बाद जो प्रेफरेंस देना चाहिए अपन लोग आरजीआईपीटी को देते हैं, फिर एचबीटीयू, फिर जेएनयू, एचबीटीयू, जेएनयू, ट्रिपल आईटी भुवनेश्वर और जामिया, लगभग एक जैसे हैं जहां तुम्हें रिलायबल हो। जैसे जामिया दिल्ली में है तो मैं तो जामिया को देता, ठीक है, और इसकी फीस भी कम है, सोलह हजार फीस है, तो लगभग लगभग एक ही लेवल के हैं। तो तुम देख लो जहां तुम्हें ज्यादा रिलायबल हो। हालांकि प्लेसमेंट वाइज एचबीटीयू एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, बट तुम्हें जो ज्यादा रिलायबल लगे ले सकते हो। लेकिन ध्यान रखना जेएनयू अभी नया नया है, पांच दस साल भी इसको नहीं हुआ है, मतलब ठीक है अभी एक, एक दो बैच ही निकला है, ठीक है। उसके बाद है तो इसको तुम नीचे रख सकते हो जेएनयू को। उसके बाद अपन रखेंगे एसजीआईटीएस को, फिर आईआईटी और वाईएमसीए फरीदाबाद, जिसमें से एसजीआई, एसजीआईटीएस और वाईएमसीए फरीदाबाद थोड़ा ठीक है। उसके बाद अपन लोग लास्ट में इन तीनों में से आईआईटी को बाद में प्रेफरेंस दे सकते हैं, बट अगर तुम यूपी के हो तो आईआईटी को प्रीफर कर सकते हो, नो डाउट। यहाँ पे भी कंप्यूटर साइंस का प्लेसमेंट बढ़िया है। उसके बाद यूआईटी चंडीगढ़ है, देन ट्रिपल एमयूटी है, फिर आते हैं आईआईटी और केएनआईटी यूपी के। तो इन दोनों को सेम लेवल का कह सकते हो, जो अच्छा लगे उसको पहले प्रेफरेंस दे दो। जॉन मतलब इनकी जो, जो फीस भी, में भी फीस में भी ज्यादा का डिफरेंस नहीं है, तो जो सिटी तुम्हें अच्छा लगे, अगर सुल्तानपुर अच्छा लगे या झांसी अच्छा लगे तो उसको तुम प्रेफर कर लेना। उसके बाद आता है तुम्हारा जेईसी जबलपुर, फिर जेके इंस्टीट्यूट, एमआईटीएस ग्वालियर, आईआईटी रैम, तेजपुर और एमबीएम, और उसके बाद नीचे के तुम जीएफटीआई को प्रेफरेंस दे सकते हो। तो ये कुछ बेसिक आइडिया था जिससे तुम्हें पता चलना चाहिए कि तुम्हें किसको ज्यादा प्रेफरेंस देना चाहिए। <coughs> इसके नीचे के जीएफटीआई जैसा नहीं है कि बहुत कुछ खास है, मुझे तो कुछ, मुझे तो इसके नीचे जेएनयू के नीचे ही कुछ खास नहीं लगता है, बाकी तुम्हारी मर्जी। अगर इसके नीचे तुम्हें लग रहा है कि भैया मुझे जाना है, अगर CSE मिल रहा है तो मैं लेना चाहता हूं, तो तुम ले सकते हो, अदरवाइज इनके टक्कर के हैं, मैंने इनका एक ऑर्डर बना दिया है, बाकी तुम्हारी चॉइस है। अब तुम बताओ कि तुम्हें चॉइस फिलिंग करते टाइम किस, आ, कौन सा डाउट सबसे ज्यादा बार आ रहा है, सारे लोग कमेंट बॉक्स में बताओ, मैं उस डाउट पे कभी वीडियो बना दूंगा, क्योंकि अभी मैं JOSAA का ही काम कर रहा हूं, मैं भी अपने बच्चों की चॉइस फिलिंग ही कर रहा हूं। अगर तुम में से किसी को हमसे चॉइस फिलिंग कराना हो तो डेफिनेटली तुम्हें क्या करना चाहिए, क्या करना चाहिए, तुम्हें हमारा प्रोग्राम बाय करना चाहिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, हम तुम्हारी चॉइस फिलिंग खुद कर देंगे। तो चलो मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।